राजस्थान के जसवंतपुरा का इतिहास। पहले लोहियाणा गढ़ के राजा चंदन मणियागिरी थे। यहाँ बहुत साल तक उन्होंने राज किया। फिर धीरे धीरे समय बीतता गया और यहाँ पर राणा साल सिंह यहाँ पर राज करते थे। इस कहानी को हम विस्तार से जानते हैं। लोहियाणा गढ़ का पूरा इतिहास जानते हैं। मैं स्कूल के दिनों सन उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में एक बायोग्राफी पढ़ी थी। उसका नाम था तुलिका। शायद बायोग्राफी का यही नाम था। ये बायोग्राफी मेरे राज परिवार की लाइब्रेरी में थी। यह पुस्तक गढ़ लोहियाना रियासत के राणाओं में से कोई रानी साहिबा द्वारा लिखित थी। ये बायोग्राफी अत्यधिक मार्मिक भाषा शैली, आकंठ कष्ट और गहन शोभ में डूबी लिपिबद्ध आत्मकथा थी। कथा इस प्रकार थी। जोधपुर के महाराजा जसवंत सिंह जी द्वितीय ने मारवाड़ की सीमा पर आई इस छोटी सी रियासत लोहियाणा गढ़ पर आक्रमण करके हेतु सर प्रताप को आदेश दिया। सर प्रताप ने गढ़ लोहियाना पर भीषण आक्रमण करके राणा साल जी और उनके समस्त परिवार को कत्लेआम करके लोहियाना का किला, महल, धूड़शाला, अनाज के गोदाम को ध्वस्त करके नामो निशान मिटा दिया। लोहियाना का नाम बदल कर जसवंतपुरा कर दिया गया। इनके वंश में राणा साल जी के मात्र अकेले पुत्र जोरावर सिंह जी बसे थे, जो कि उस समय बाल्य अवस्था में ही थे। महाराजा तो चाहते थे कि इनके वंश में कोई नहीं बसना चाहिए था, लेकिन नियति को कुछ अलग ही मंजूर था। एक अबोध बालक को देखकर महाराजा का दिल पसीज गया एवं इनकी परवरिश जोधपुर किले में राज खजाने से करने का निश्चित किया गया और मेयो कॉलेज में पढ़ाया पढ़ाया और अपने गुनाह का पछतावा किया। सालजी के पुत्र राणा जोरावर सिंह को राजा से ठाकुर बना दिया। सिनला की जागीर मारवाड़ जंक्शन के पास प्रदान की गई। इनकी जागीरदार में सिनला, अखावास एवं निम्बली मांडा कुल तीन गांव थे।
सिनला में राणा जोरावर सिंह जी ने गांव की पहाड़ी पर विशाल तीन मंजिला गढ़ का निर्माण करवाया था। कुल देवी सुंदा माता का मंदिर बनवाया।